सो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके Crack Exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 8 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में यूनेस्को ने सुनामी तैयारी को लागू करने वाला पहला राज्य किसे घोषित किया है? तो आंसर होगा उड़ीसा को। तो अभी यूनेस्को ने उड़ीसा के नोलिया शाही गांव और वेंकट रायपुर गांव को देश में पहली बार सुनामी के लिए तैयार यानी कि सुनामी रेडी गांव के तौर पर घोषित किया है। और इस तरह से भारत का ये जो उड़ीसा राज्य है ये महासागर क्षेत्र में 50 देशों में से पहला राज्य बन गया है ये मान्यता प्राप्त करने के मामले में। अब यूनेस्को की बात है, यूनेस्को मतलब होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा पेरिस फ्रांस में और इसके डायरेक्टर जनरल हैं ऑड्रे ओजाले। अच्छा, वैसे यूनेस्को से आपको याद भी होना चाहिए, उड़ीसा के सन टेम्पल और गुजरात के स्टेच्यू ऑफ यूनिटी को आइकॉनिक साइट्स में शामिल किया था। उसके अलावा राजस्थान की जो कैपिटल है जयपुर, उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी दर्जा मिला था। अब बात उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा, कैपिटल इसकी भुवनेश्वर है और भारतीय Railway ने वेस्ट टू एनर्जी प्लांट स्थापित किया था भुवनेश्वर में ही। मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और नवीन पटनायक जी से दो फैक्ट आपको बताऊंगा। अभी इन्होंने अपने पिता के ऊपर लिखी गई बुक को लॉन्च किया था जिसका नाम है the adventure of daredevil democrat. इसके अलावा अभी इन्हें पेटा ने हीरो टू एनिमल का अवार्ड भी दिया था। पेटा ये जानवरों के हितों के लिए काम करने वाली एक संस्था है। यहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल और चीफ जस्टिस हैं मोहम्मद रफीक, ये नए बने थे। और अभी उड़ीसा में ही पीले रंग का कछुआ भी देखा गया था। उसके अलावा उड़ीसा सरकार ने किन्नरों यानी कि ट्रांसजेंडर्स को मधु बाबू पेंशन योजना में शामिल किया है और सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का उपयोग करने वाला पहला राज्य बना है उड़ीसा। अभी उड़ीसा सरकार ने हरित आवरण को बढ़ाने के लिए सबूजा उड़ीसा पहल भी शुरू की थी। उसके अलावा कोविड केयर होम भी शुरू किया था उड़ीसा ने और भूमिहीन किसानों को लोन देने के लिए बलराम योजना भी शुरू की थी। उसके अलावा जनजातीय हॉस्टल्स के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला पहला राज्य भी बना था उड़ीसा। और बंदे उत्कल जननी को स्टेट सॉन्ग का दर्जा मिला है अभी, जिसे लिखा है के लक्ष्मीकांता महापात्रा ने। उसके अलावा ये प्रश्न याद रखो, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्लैक पगोडा टेम्पल ये किसे कहते हैं, तो कोणार्क सन टेम्पल को ही कहते हैं। और ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि लॉन्गेस्ट डैम ऑफ इंडिया कौन सा है, तो हीराकुद डैम है। किस नदी पे है? महानदी पर है। और बाराबत्ती स्टेडियम ये आपको मिलेगा कटक उड़ीसा में, ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है। और ये आप जो देख रहे हो ये है भारत की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील, जिसे लगून झील भी बोलते हैं और इसका नाम है चिल्का लेक। तो ये सारे Current Affairs अभी उड़ीसा से बनते हैं, ये आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में किस डॉक्यूमेंट्री फिल्म को न्यूयॉर्क भारतीय फिल्म महोत्सव में पुरस्कार मिला है? तो आंसर होगा मूथॉन और सनराइज को। तो नेशनल अवार्ड विनिंग डॉक्यूमेंट्री है ये सनराइज और मलयालम फिल्म है ये मूथॉन। इन दोनों को New York Indian film festival में पुरस्कार मिला है और ये इस फिल्म फेस्टिवल का बीसवां एडिशन था। तो विभा बख्शी की सनराइज को बेस्ट फीचर्ड डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड मिला है, जबकि मूथोन को बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला था। इसके डायरेक्टर थी गीतू मोहनदास। अच्छा, जब भी डॉक्यूमेंट्री की बात होती है मैं आपको एक नाम बताता हूं, केजंग डी थोंगडॉक, अरुणाचल प्रदेश के फिल्म निर्माता हैं और इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री ची लूपो के लिए दादा साहब फाल्के अवार्ड 2020 जीता है, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस राज्य सरकार ने लड़कियों और महिलाओं के लिए महिला व किशोरी सम्मान योजना और मुख्यमंत्री दूध उपहार योजना को शुरू किया है? तो आंसर होगा हरियाणा की सरकार ने। तो अभी हरियाणा के जो मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए महिला एवं बाल विकास विभाग की दो महत्वाकांक्षी योजनाओं को शुरू किया है, जिनमें से एक है महिला व किशोरी सम्मान योजना और दूसरी है मुख्यमंत्री दूध उपहार योजना। तो इस महिला व किशोरी सम्मान योजना में क्या होगा, 10 से 45 वर्ष की गरीब परिवार की महिलाओं व किशोरियों को सैनिटरी पैड दिए जाएंगे मुफ्त में सरकार के द्वारा। और मुख्यमंत्री दूध उपहार योजना में क्या होगा, इसमें जो गर्भवती महिलाएं हैं, जो दूध पिलाने वाली माताएं हैं और 6 साल तक के बच्चों के लिए दूध का वितरण किया जाएगा सरकार के द्वारा। अब हरियाणा सरकार की योजनाएं हैं तो येरा मैप में हरियाणा, कैपिटल चंडीगढ़ है, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य और मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर। और जब भी इनकी बात होती है मैं आपको बताता हूं, इन्होंने अभी एक बुक को रिलीज किया था जिसका नाम है a commentary and digest on the air act 1981, जिसको लिखा था के के खंडेलवाल ने। इसके अलावा हरियाणा आपको याद होगा direct benefit transfer pay outs rating 2019-20 में टॉप पे रहा था। अभी हरियाणा सरकार ने अभी कल परसों ही पढ़ा है हमने, परिवार पहचान पत्र योजना शुरू की है और हरियाणा में दुनिया की पहली डबल स्टैक कंटेनर सुरंग भी बनाई जा रही है। अभी हरियाणा ने ई सचिवालय पोर्टल भी लॉन्च किया था और समाधान से विकास योजना भी शुरू की थी। सबसे इंपॉर्टेंट याद रखो कि अगले साल जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का चौथा संस्करण होगा हरियाणा में होगा, हरियाणा के पंचकूला में होगा। अभी हरियाणा ने छात्रों के लिए संपर्क बैठक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था। उसके अलावा हेल्प मी मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया था और मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना भी शुरू की थी और रीडिंग मिशन भी लॉन्च किया था बच्चों में रीडिंग हैबिट को डेवलप करने के लिए। और सुषमा स्वराज जी के नाम पे अंबाला सिटी बस स्टैंड का नाम भी रखा है। तो ये कुछ Current Affairs बनते हैं आपके हरियाणा से जो ये आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में देश की पहली किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन को किस Railway स्टेशन से रवाना किया गया है? तो आंसर होगा देवलाली Railway स्टेशन, जो आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। तो अभी भारतीय Railway ने खराब होने वाले माल के परिवहन के लिए अपनी किसान रेल सेवा को शुरू किया है और भारत की यह पहली किसान रेल महाराष्ट्र में नासिक के देवलाली Railway स्टेशन से शुरू हुई है, जो देवलाली Railway स्टेशन और बिहार के दानापुरा के बीच में चलेगी। तो ये ट्रेन जो जल्दी खराब होने वाले जो सामान है, जैसे कि सब्जियां वगैरह, फल वगैरह, या जो भी ऐसे उत्पाद, जो भी ऐसे प्रोडक्ट्स जो जल्दी खराब हो जाते हैं, तो उन्हें कम समय में बाजार में लाने में मदद करेगी ये किसान रेल। तो इस रेल को चलाने का मेन उद्देश्य यही है, किसानों की इनकम को 2022 तक डबल करना। अच्छा, भारतीय Railway से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं जो अभी Current Affairs में थे। एक तो अभी आपको याद होगा कि भारतीय Railway के उत्तर Railway क्षेत्र ने पहली बार व्यापार माला एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन किया। अच्छा बताओ, भारतीय Railway कब तक अपने आप को पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड यानी कि विद्युतीकृत करेगा? 2030 तक। उसके अलावा याद रखना, भारत का पहला केबल रेल ब्रिज बनाया जा रहा है जम्मू कश्मीर में, जिसका नाम है अंजी खड ब्रिज, जो कटरा और रियासी को आपस में जोड़ेगा, जिसकी लंबाई है 473.25 मीटर। और सबसे लंबी अभी रेलगाड़ी भी चलाई थी भारतीय Railway ने ही, जिसका नाम है शेषनाग, जिसकी लंबाई है 2.8 किलोमीटर, नागपुर और कोरबा के बीच में चली थी ये। और डबल कंटेनर स्टेक ट्रेन ये कहां से कहां चली थी? पालमपुर और बोटाड के बीच में चली थी गुजरात में। पहली बार भारत में चली थी ये डबल कंटेनर स्टेक ट्रेन, वो भी इलेक्ट्रीफाइड वाली। और सबसे लंबा प्लेटफॉर्म ये कहां बनाया जा रहा है? ये कर्नाटक के हुबली स्टेशन में बनाया जा रहा है, जिसकी लंबाई है 1400 मीटर। अच्छा, हमारे रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल हैं। और अगर आपसे पूछा जाए स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे, तो आंसर होगा जॉन मथाई। इसके अलावा Railway बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष हैं वी के यादव। बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस न हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में UPSC का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो आंसर होगा प्रदीप कुमार जोशी को। अच्छा, प्रदीप कुमार जोशी तो बन गए हैं UPSC के नए अध्यक्ष, लेकिन ये किनका स्थान लेंगे? अरविंद सक्सेना का ये स्थान लेंगे। और ये जो प्रदीप कुमार जोशी है ये छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग दोनों के अध्यक्ष हैं। ये 2015 में UPSC में सदस्य के तौर पर शामिल हुए थे और अब UPSC के अध्यक्ष बन गए हैं ये। UPSC इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में मिलेगा और उसकी स्थापना 1926 में हुई थी। बाकी थियरी डेलापोर्ट की बात करेंगे, अभी विप्रो के एमडी सीईओ बने थे।
मार्कोस ट्रायजो की बात करेंगे, न्यू डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष बने और Ashok Lavasa Asian development bank के वाइस प्रेसिडेंट बने अभी। तो ये नाम भी ध्यान रखो, बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में राष्ट्रीय हैंडलूम दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा सात अगस्त को। तो हर साल भारत में सात अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये दिन देश के हथकरघा बुनकरों के सम्मान में और हथकरघा उद्योग को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। नेशनल हैंडलूम डे कब? सात अगस्त को। तो अगस्त में अभी तक हमने कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे मनाए? एक तो एक अगस्त को मनाया था मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और एक अगस्त को ही नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे, राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस मनाया था। तीन अगस्त को विश्व संस्कृत दिवस मनाया और अभी छह अगस्त को हिरोशिमा डे मनाया था। उसके अलावा याद रखना अगस्त का जो पहला सप्ताह होता है, यानी कि एक से सात अगस्त तक वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग डे के रूप में मना रहे हैं। और इसकी थीम क्या रही? Support breast feeding for a healthier planet. बढ़ते आगे। फिर है हाल ही में डब्ल्यूटीएफ स्पोर्ट्स ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो आंसर होगा हरमनप्रीत कौर और सुरेश रैना को। तो स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है ये डब्ल्यूटीएफ स्पोर्ट्स और इसने दो क्रिकेटरों को, एक तो महिला क्रिकेटर है हरमनप्रीत कौर और एक पुरुष क्रिकेटर है सुरेश रैना, इन दोनों को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो इन दोनों के नाम आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस बैंक ने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ smart plan shop package policy के लिए समझौता किया? तो आंसर होगा एयरटेल पेमेंट बैंक ने। तो अभी एयरटेल पेमेंट बैंक ने बैंक के खुदरा विक्रेताओं और व्यापारियों को फाइनेंशियल सिक्योरिटीज प्रोवाइड करने के लिए smart plan shop package policy के लिए भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ समझौता किया है। तो इस पॉलिसी में क्या होगा, जैसे कि बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, दंगे फसाद हो गई, आग लग गई या चोरी हो गई, तो किसी भी कारण से दुकान के अंदर का जो सामान है अगर उसको नुकसान पहुंचता है तो उसको कवर करेगी ये पॉलिसी। इसमें दो लाख रुपए से लेके पच्चीस लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा। तो याद रखना किसके साथ, एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ। बाकी फिनो पेमेंट बैंक की अगर बात करेंगे तो ये भी न्यूज में था, आपको याद होगा, भविष्य सेविंग अकाउंट लॉन्च किया था टीनेजर्स के लिए। उसके अलावा Jan small finance bank DG Zen digital banking platform launch किया था इसने, डीजी जेन के नाम से। बाकी एयरटेल पेमेंट बैंक की बात है तो इसका हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में मिलेगा। याद रखना सबसे पहला पेमेंट बैंक है ये, 2017 में आया था, भारत का सबसे पहला पेमेंट बैंक। एमडीसीओ इसके अनुब्रत विश्वास है। अभी एयरटेल पेमेंट बैंक किन किन कारण से न्यूज में था, आपको याद होगा एमएसएमईज के लिए सुरक्षा सैलरी अकाउंट लॉन्च किया था इसने, और ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए यानी कि ट्रेनिंग देने के लिए नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ भी समझौता किया था। बाकी भारतीय एक्सा की बात करेंगे, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में मिलेगा, एमडीसीओ है संजीव श्रीनिवासन। बढ़ते हैं आगे।
फिर है हाल ही में भारतीय Railway ने वास्तविक समय की निगरानी के लिए कौन सी एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा ओ एच ई निगरानी एप्लीकेशन, मतलब ओवरहेड इंस्पेक्शन एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। तो तकनीकी खामी, यानी कि अगर कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाता है उसके कारण अगर ट्रेन लेट होती है और लंबा इंतजार करना पड़ता है लोगों को, तो उस इंतजार को कम करने में मदद करेगी ये एप्लीकेशन। और इसी तरह से आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले हमने पढ़ा भी था कि भारतीय Railway के इतिहास में अभी एक जुलाई को ही सौ फीसदी ट्रेनें सही समय पर अपने डेस्टिनेशन पॉइंट, अपने गंतव्य तक पहुंची थी। तो ये जो एप्लीकेशन है ये रियल टाइम में ओवरहेड तार की निगरानी करेगा और अगर इसमें कोई खामी पाई जाती है तो ये भारतीय Railway को सतर्क कर देगा ताकि वो फटाफट से उस फॉल्ट को सही कर दे ताकि ट्रेनें लेट न हो। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किसने स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन में प्रथम पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा डायट ने। डायट मतलब defence institute of advance technology, और इसने स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2020 में प्रथम पुरस्कार जीता है। तो इस स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो उत्तर प्रदेश के Noida institute of engineering and technology में। अच्छा, डायट से आपको कुछ याद आता होगा। अभी कोविड 19 के प्रसार को रोकने और उसे कंट्रोल करने के लिए मेडिकल बेड आइसोलेशन सिस्टम, जिसका नाम रखा था आश्रय, उसको डेवलप किया था इसने। डायट का हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में और इसके चांसलर हैं सीपी रामनारायण। बढ़ते हैं आगे। फिर हाल ही में सेबी के अध्यक्ष के रूप में किसे पुनः नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा अजय त्यागी को। तो वैसे अभी तक ये सेबी के चेयरमैन ही थे अजय त्यागी, पर अभी सरकार ने इनका कार्यकाल 18 महीने के लिए और बढ़ा दिया है। कितने समय के लिए? 18 महीने के लिए। तो इनका नाम याद रखना, अजय त्यागी नाम है। बाकी गिरीश चंद्र मुर्मू, देखो ये अभी तक जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, लेकिन अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया और अब इनको कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी कि कैग के रूप में नियुक्त किया गया है। मनोज सिन्हा की बात करेंगे, ये जम्मू कश्मीर के अब दूसरे नंबर के लेफ्टिनेंट गवर्नर बन गए। जैसे ही गिरीश चंद्र मुर्मू हटे, इनको बना दिया गया जम्मू कश्मीर का नया लेफ्टिनेंट गवर्नर। वरुण श्रीधर की बात करेंगे, पेटीएम मनी के सीईओ बने हैं ये। सेबी की बात करें, सेबी मतलब होता है security and exchange board of India, जिसकी स्थापना 1992 में हुई थी और हेडक्वार्टर मिलेगा आपको मुंबई में। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में प्रसिद्ध फिक्शन लेखक और पुलित्जर पुरस्कार विजेता शर्ली एन ग्रेउ, इनका निधन हो गया। ये किस देश से थे? तो आंसर होगा यूएस से, अमेरिका से। तो प्रसिद्ध कथा लेखक और पुलित्जर पुरस्कार विजेता थी ये शर्ली एन ग्रेउ और इनका भी निधन हो गया है। ये अमेरिका से थे और इन्होंने 1965 में the keepers of the house के लिए पुलित्जर पुरस्कार जीता था। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की।
तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था किस राज्य में देश का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनाया जाएगा, तो आंसर होगा उत्तराखंड में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और गाइज अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, इसे लाइक करना भूल गए हैं, तो कम से कम एक लाइक जरूर दीजिएगा वीडियो को, और अपने दोस्तों के साथ में या कम से कम एक स्टडी ग्रुप में इसे शेयर जरूर कर देना। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का क्विज बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि क्विज में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग क्विज लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से Motivation मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपके इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीजों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीजें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पे आपको क्विज, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.